लोकसभा चुनाव के चौथे चरण के मतदान के बाद मटन, मंगलसूत्र और पाकिस्तान जैसे मुद्दों के बाद जीतने वाली सीटों की संख्या का माइंड गेम हावी होता दिख रहा है। इसकी शुरुआत तो सबसे पहले प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने संसद में इस घोषणा के साथ की थी कि इस चुनाव में भाजपा 370 तथा एनडीए 400 पार सीटें जीतेगी। तब बहुत से लोगों ने इसे दंभोक्ति के रूप में लिया था। भाजपा और एनडीए सचमुच यह आंकड़ा पार कर पाते हैं या नहीं, ये तो 4 जून को ही पता चलेगा। लेकिन इसके बारे में बहुत सी भविष्यवाणियां और और बयान निकलकर हर रोज हमारे सामने खड़े हो जाते हैं। ऐसे में हम आज बात करेंगे कि शंकराचार्य स्वामी Nischlanand Saraswati ने इस मामले पर क्या कहा है। आइए वीडियो को शुरू करते हैं। बने रहिए वीडियो में हमारे साथ और इसी तरह की और रहस्यमयी जानकारी प्राप्त करने के लिए हमारे चैनल True History को आज ही सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन को प्रेस करें। पूरी शंकराचार्य स्वामी Nischlanand Saraswati जी महाराज ने कहा है कि गंगा, यमुना और अन्य पवित्र नदियां हमारे सनातन धर्म का अस्तित्व हैं। इन्हें प्रदूषित होने से हमें बचाना होगा। कहा कि आस्था के साथ साथ इन नदियों को साफ रखना भी हर सनातनी की जिम्मेदारी है। शंकराचार्य स्वामी Nischlanand Saraswati संत महात्माओं की इस पावन धरा से आने वाली एक ऐसी करिश्माई शख्सियत है जिनके मार्गदर्शन में झनझन का आध्यात्मिक विकास आज भी हो रहा है। वर्षों से लोगों को सनातन धर्म और सनातन परंपरा से साक्षात्कार करा रहे हैं और न सिर्फ देखिए देश के कोने कोने में बल्कि विश्व भर में सनातन के ध्वजवाहक बनकर विश्व शक्तियों को अध्यात्म से भी जोड़ रहे हैं। सनातन से जुड़े अनगिनत विश्व पर आज भी लोगों की जिज्ञासाओं को शांत करते हैं। और जो कि देखिए गोवर्धन मठ पूरी पीठ के शंकराचार्य हैं, तो इस कारण जन जन के बीच सनातन के प्रचार प्रसार को लेकर उनका दायित्व और ज्यादा बढ़ जाता है। और शायद यही कारण है कि वह जो कुछ भी बोलते हैं, जो कुछ भी कहते हैं, जो कुछ भी भविष्यवाणी वो करते हैं, पूरी दुनिया उसे कान लगाकर सुनती है। अब जो कि देखिए इस वक्त देश में लोकसभा चुनाव चल रहा है, नेताओं का करियर सच में दांव पर लगा है, तो 4 जून के दिन चुनावी नतीजे भी सामने होंगे। और ऐसे में चुनाव को लेकर शंकराचार्य स्वामी Nischlanand Saraswati का बड़ा बयान फिलहाल सामने आया है। 4 जून की तस्वीर को लेकर अब की बार शंकराचार्य ने किस और संकेत दिए हैं, यह जानने के लिए देखिए ये खास रिपोर्ट। चुनाव बीच बोले शंकराचार्य Nischlanand Saraswati. शंकराचार्य ने दिखाई 4 जून की तस्वीर। अब की बार कौन होगा भारत का बॉस? आपको याद होगा राम मंदिर उद्घाटन के बीच शंकराचार्य Nischlanand Saraswati मीडिया की सुर्खियों में सबसे ज्यादा रहे। जी हां, शंकराचार्य ने रामलला की प्राण प्रतिष्ठा में मोदी की मौजूदगी पर सवाल उठाए थे। उन्हें खुद को मोदी विरोधी कहने से इनकार था, लेकिन शास्त्रों के उल्लंघन से उन्हें होने वाले हर कार्य से ऐतराज भी था और इस बात पर भी वो जोर देते हैं कि धार्मिक स्थलों को पर्यटन केंद्र में बदला जा रहा है और राम मंदिर को लेकर की जा रही राजनीति भी उनको ठीक बिल्कुल नहीं लगती है। खुलकर यह कहा था कि अगर मोदी जी उद्घाटन करेंगे, मूर्ति को छुएंगे तो मैं वहां क्या करूंगा। हालांकि देखिए, उनके इसी बयान पर काफी ज्यादा विवाद भी हुआ था बाद में, लेकिन उन्हें मोदी विरोधी कहना उचित नहीं होगा, क्योंकि देखिए कई दफा पीएम मोदी को शंकराचार्य की शरण में देखा गया है। और देखिए, सबसे बड़ी बात यह भी है कि शंकराचार्य इस बात को स्वीकार करते हैं कि मोदी की मंदिर नीति ने सनातनी के बीच धर्म के पुनर्जागृत करने का कार्य किया है। और अब जो कि देखिए चुनावी मौसम, और इसलिए हर कोई यही जानना चाहता है कि भाई देश का संत समाज इसको चुनाव को लेकर क्या सोचता। जहां बात शंकराचार्य की आती है तो जिज्ञासा और भी ज्यादा बढ़ जाती है। और इस एक सवाल पर नागौर के पिलवा गांव से शंकराचार्य ने जो बयान दिया है वो मैं आपको बता दूं कि उनके नजरिए से उनका ये कहना है कि 4 जून अब पास आ रही है तारीख, और जिस नजरिए से आप देख रहे हैं, यानी कि जनता जिस नजरिए से देख रही है वो वो भी देख रहे हैं और वही होगा जो जनता चाहेगी। अब देखिए, यहाँ शंकराचार्य के बयान के कई मायने निकाले जा रहे हैं। अब लोगों का कहना है कि माहौल तो देखिए मोदीमय हो रखा है और शायद यही कारण है कि 4 जून का दिन भी पीएम मोदी के नाम रहेगा। बहरहाल सनातन क्या है, लोगों को यह भी समझाते हुए शंकराचार्य Nischlanand Saraswati यह भी कह चुके हैं कि सनातन धर्म समूचे विश्व के कल्याण, शांति और सौहार्द की सीख देता है। इसमें वसुदेव कुटुंबकम का भाव भी निहित है और यही भारत को अन्य देशों से श्रेष्ठता की श्रेणी में भी रखता है। अनादिकाल से चली आ रही सनातन परंपरा, सिद्धांत हमारी विरासत है। और 4 जून के दिन अब क्या होगा सनातन धर्म को लेकर जो शंकराचार्य ने कहा वो तो हमने आपको बता दिया, लेकिन उन्होंने तो इशारा दे दिया कि जनता जो चाहेगी वह होगा, यानी कि जनता अगर मोदी को चाहेगी तो मोदी ही प्रधानमंत्री बनेंगे। बहरहाल 4 जून की आपको तस्वीर में कौन फिट बैठता हुआ दिखता है, कमेंट करके बताइएगा जरूर। इसी के साथ अगर वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। आप सबका धन्यवाद।